Sunita vlog channel में आप सभी का स्वागत है। आज के ब्लॉग में हम rajma masala की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं आप लोगों से। इसको बनाना बेहद आसान है, चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये हमने ढाई सौ ग्राम rajma ली हूँ। इसको तो हम दो तीन घंटा पहले भिगो के रखी थी। कुकर में हमने rajma धो के रख दी हूँ। इसमें चार सौ एम एल पानी ऐड कर रही हूँ। इसमें हल्का सा आधा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। इसमें हम दो चुटकी खाने वाला मीठा सोडा ऐड कर रही हूँ। इससे rajma जल्दी गल जाता है। ये हमने ढक्कन लगा दे रही हूँ। अब दो सीटी आने तक का इंतज़ार करना है। दो सीटी हमारा कंप्लीट हो गया है। आप देख सकते हैं rajma कितनी अच्छी तरह गल गया है। आप सब देख सकते हैं rajma कितना अच्छी तरह गल गया है। ये हमने चार पांच आलू ली हूँ, इसको काट के धो के रख ली हूँ। ये पेस्ट बनाने के लिए दो टमाटर है, दो प्याज है, इसको काट के रख ली हूँ और लहसुन की कलियाँ हैं, इसको भी छील के काट के रख ली। तड़के में हम दो लाल मिर्च ली हूँ, हींग ली हूँ, दालचीनी है, दो बड़ी इलायची है, एक बड़ा प्याज है काट के छील के रख ली हूँ, दो तेज़ पत्ता ली हूँ। ये हमने हल्दी पाउडर ली हूँ, ये हमने रेड चिली पाउडर ली हूँ, ये हमने मिक्स मसाला ली हूँ, ये हमने नमक ली हूँ, ये हमने चना मसाला ली हूँ। आप सब rajma masala डालना, हमारे पास ये रखा था इसलिए मैं इसको यूज कर ले रही हूँ। ये है कढ़ाई रखी हूँ, कढ़ाई मैंने तेल डाल दी हूँ। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें आलू ऐड कर दे रही हूँ। आलू फ्राई करने तक का दस मिनट तक इसको हम ढक दूँगी। आप सब देख सकते हैं हमारा आलू फ्राई हो गया है। इसको अब हम एक बर्तन में निकाल लूँगी। थोड़ा हमने कढ़ाई में तेल ऐड कर दी हूँ। अब हम इसमें आधा चम्मच हींग ऐड करूँगी।
अब हम इसमें तेज़ पत्ता ऐड कर दे रही हूँ। इसको हम अब एक से दो मिनट तक चलाऊंगी। लाल मिर्च भी डाल दे रही हूँ। दालचीनी है ये, ये कटा हुआ प्याज है। इसको हम एक से दो मिनट तक चला लूँगी। ये हमने जो लहसुन प्याज टमाटर का पेस्ट बनाई थी इसको ऐड कर दे रही हूँ। अब हम इसमें मसाला ऐड करूँगी। ये आधा चम्मच लाल मिर्च है, ये हल्दी पाउडर है। इसमें हम दो चम्मच चना मसाला ऐड कर दूँगी। ये हमने स्वाद अनुसार नमक डाल दे रही हूँ। मैंने rajma में भी नमक ऐड की हूँ, आप सभी अपने अनुसार नमक ऐड करना। इसमें हम तीन चम्मच मिक्स मसाला ऐड कर रही हूँ। मसाले को हम अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। मसाले को कम से कम हम दस मिनट तक ढक के पकाऊंगी। बीच बीच में चलाते रहना है ताकि मसाला नीचे से जले ना। मसाला भुज गया है, मसाले में से तेल ऊपर आ गया है। जो आलू फ्राई करके रखी थी अब उसको हम मसाले में ऐड कर दूंगी। उसको हम एक से दो मिनट तक मिक्स कर दूंगी। इसमें हम अपने अनुसार पानी ऐड कर रही हूँ, आप सब अपने अनुसार पानी ऐड करना। अब हम एक उबाल तक का इंतज़ार करेंगे। अब हम इसमें rajma ऐड कर दे रही हूँ।
अब rajma आलू को ढक के पाँच मिनट तक और पकाऊंगी धीम आंच पे। मिलते हैं सर्व करते समय। आप सब देख सकते हैं rajma masala बनके तैयार हो गया है। देखने में कितना अच्छा लग रहा है, स्वादिष्ट है। आप सब भी बनाइएगा, खाइएगा, एंजॉय कीजिएगा। अपना अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिएगा। हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।